Tenses की सीरीज में आज ही हमारा फ्यूचर का कॉन्टिन्यूअस टेंस है। इसे बहुत अच्छे से देखिएगा क्योंकि बहुत सारे कंफ्यूजन यहाँ पर इस टेंस को लेकर रहते हैं। देखिए, पहला कंफ्यूजन तो क्या होता है कि जैसे कई बार हम बोलते हैं कि इस टेंस की जो पहचान होती है वो रहा होगा, रही होगी या रहे होंगे होती है। लेकिन यहां पर देखिए कंफ्यूजन कहां आता है। जैसे वह अभी नहा रहा होगा, वह अभी सो रहा होगा, वह अभी टीवी देख रहा होगा, तो क्या इन सेंटेंसेस के अंदर रहा होगा, रही होगी या रहे होंगे नहीं आता है? बिल्कुल आता है। तो क्या इस तरह के सेंटेंसेस को भी हम फ्यूचर का कंटिन्यूअस मानेंगे? बिल्कुल नहीं मानेंगे। इनकी फ्रेमिंग अलग होती है, इनकी फ्रेमिंग मे बी के साथ करते हैं, जिसके लिए हमारा एक सेपरेट वीडियो है, ठीक है, उसे आप देख सकते हैं। और ये वाली जो कंसेप्ट है, रहा होगा, रही होगी या रहे होंगे, इसको अच्छे से देखिएगा। ये वाला जो कंसेप्ट है ये आपको मान के चलना है फ्यूचर के लिए, और यहाँ फ्यूचर की कोई बात, फ्यूचर का कोई वर्ड आपको ऐड करना पड़ेगा, तब आप कहेंगे कि रहा होगा, रही होगी या रहे होंगे फ्यूचर कॉन्टिन्यूअस है। क्लियर होगी बात? चलिए मैं उसको भी आपको बता देता हूं थोड़ा शॉर्ट में कि जब हम कहते हैं कि वह अभी सो रहा होगा तो he may be sleeping at this time, है ना, ये हम कहते हैं ही मे बी स्लीपिंग, यानी कि मे बी का यूज करते हैं यहां पर और फिर हम आईएनजी लगाते हैं। और ये हमारा अलग है, यहां पर हम क्या यूज करते हैं, विल और शैल। आ जाइए चलते हैं अपने वीडियो पर, है ना। तो देखिए पहचान की बात हमने आपको बताई, रहा होगा, रही होगी और रहे होंगे, इसे ही मानना है। लेकिन कब? जब फ्यूचर का कोई वर्ड वहां पर दिया हुआ होगा। जैसे हम कहें कि वो कल इस समय पर नहा रहा होगा, अब यहां पर कल आ गया ना, तो क्लियर हो गई बात कि कल की बात हो रही है। वह अगले महीने, वह अगले महीने कॉलेज में एडमिशन ले रहा होगा, ठीक है। अब अगले महीने की बात आ गई तो अगले महीने की क्या बात आ गई यहां पर कि फ्यूचर, ठीक है। तो इस तरह से आपको देखना है। अब देखिए यहां पर एडवर्बियल्स की बात, जो कि एग्जाम में आपको हेल्प करेंगे। तो एग्जाम में एडवर्बियल क्या रहेगा, पहला एट this time, दूसरा क्या रहेगा एट this moment, और इनके साथ कोई फ्यूचर का टाइम दिया हुआ होगा, जैसे इस समय पर अगले महीने यानी कि नेक्स्ट मंथ, इस समय अगले हफ्ते यानी कि at this time next week, इस टाइम पर अगले साल, है ना, at this time next year, और इस समय पर कल यानी कि at this time tomorrow. Clear हो गई बात ये? अभी सेंटेंसेस आएंगे बाद में, उससे और ज्यादा क्लियर हो जाएगी बात। अब देखिए हेल्पिंग वर्ब, यहां पर देखिए बहुत सारे लोग यहां पर ये कहते हैं कि इस टेंस की हेल्पिंग वर्ब will be और शैल बी है। ऐसा नहीं कहना है। अगर आप ऐसा कहेंगे तो बहुत यहां पर कॉम्प्लिकेशन यहां पर क्रिएट हो जाएगी। मैं आपको सिखाता हूं क्या चीज यहां पर सही है। देखिए यहां देखिए आपको हेल्पिंग वर्ब will और शैल को ही मानकर चलना है। जब आप विल और शैल को हेल्पिंग वर्ब मान के चलेंगे तो मैंने आपको पिछले वीडियोस में और मैं पिछले कई टाइम से जब से मैं मॉडल पढ़ा रहा हूं तब से मैंने आपको कहा था कि will shall एक मॉडल ऑक्सिलियरी वर्ब है और मॉडल ऑक्सिलियरी वर्ब अपने साथ हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लेती है। तो इसीलिए यहां पर विल और शैल मॉडल ऑक्सिलियरी वर्ब है और इसके साथ कौन सी फर्स्ट फॉर्म आई है, बी। तो यहां पर बी आने का मतलब क्या है, यहां कॉन्टिन्यूअस की जो वर्ब है, मेन वर्ब है, उसे हमें कॉन्टिन्यूअस में रखना है, यानी कि उसे हमें आईएनजी में रखना है। ये तो फिक्स है कि मेन वर्ब को आईएनजी में रखना है। लेकिन विल और शैल क्या कहते हैं, वो तो मॉडल ऑक्सिलियरी वर्ब है, वो तो कहते हैं कि हम तो बिना वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म के कहीं नहीं जाएँगे, हमें तो पहले फ़र्स्ट फॉर्म चाहिए, फिर हम कहीं पर भी जाएँगे। तो हमने उन्हें खुश करने के लिए क्या दिया? यहाँ पर बी दिया। अब यहाँ पर आप कहेंगे कि बी ही क्यों दिया, कुछ और दे देते। तो बी क्या है? यहाँ पर आपने अगर मेरा बी वर्ब का सेक्शन पढ़ा हो, जिसके अंदर चार पार्ट में मैंने बी वर्ब को यहाँ पर क्लैरिफाई किया है, आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाएँगे तो वहाँ आपको बी वर्ब मिल जाएगी, उसके चार पार्ट है, उसे अच्छे से पढ़ लीजिएगा कि बी वर्ब का क्या यूज होता है। बी वर्ब का यूज जनरली हम कॉन्टिन्यूअस के लिए करते हैं, तो इसीलिए हम यहाँ पर बी को लेकर आए हैं, किसी और को लेकर नहीं आए हैं। ठीक है, विल और शैल के साथ क्या आ गया यहाँ पर बी। अब यहाँ पर हमें मेन वर्ब किसमें रख ली, आईएनजी, क्योंकि जितने भी टेंसेस जहाँ पर की कॉन्टिन्यूअस लिखा हुआ आ जाए, जितने भी टेंसेस जहाँ पर की कॉन्टिन्यूअस लिखा हुआ आ जाए, वहाँ पर मेन वर्ब आईएनजी होगी। टोटल मिलाकर छह टेंसेस ऐसे होते हैं जहाँ पर की वर्ब में आईएनजी आती है, यानी कि वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म में हम आईएनजी का यूज करते हैं। और तीन टेंसेस ऐसे होते हैं जिसमें कि परफेक्ट आता है, यानी कि वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है परफेक्शन के लिए। नौ टेंसेस खत्म। और हमारे तीन टेंसेस बचते हैं, जैसे कि फ्यूचर का सिंपल जिसमें कि फ़र्स्ट फॉर्म आती है, और प्रेजेंट का सिंपल जिसमें फ़र्स्ट फॉर्म भी आती है और फ़र्स्ट फॉर्म के साथ एस और ईएस भी आता है, और पास्ट का सिंपल जिसमें कि वर्ब की सेकंड फॉर्म आती है और वर्ब की फ़र्स्ट फॉर्म भी आती है। क्लियर होगी बात ये? तो सारे टेंसेस क्लियर हो गए। सिंपल सेंटेंसेस की अगर हम बात करें तो देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट और will shall के साथ बी और फिर फ़र्स्ट फॉर्म में आईएनजी और फिर ऑब्जेक्ट। यहाँ देखिए मैंने will shall को एक के साथ बी नहीं लिखा है। क्यों नहीं लिखा है? क्योंकि जैसे ही हम नेगेटिव बनाने जाएँगे तो will shall के जस्ट बाद not use करेंगे, ना कि बी के बाद यूज करेंगे। समझ में आ रही बात? देखिए सब्जेक्ट के साथ will shall और फिर नॉट और फिर बी। इसीलिए मैंने यहाँ पर आपको बताया था कि will shall के साथ बी नहीं लिखना है, बी को अलग से लिखना है, क्योंकि हमारी main helping verb will shall ही है अभी। ये बी को तो हम इसे खुश करने के लिए लाए हैं सिर्फ, ठीक है, इसकी कंडीशन को पूरी करने के लिए लाए हैं, ठीक है। तो यहाँ will shall हमारा मेन हेल्पिंग वर्ब है, इसीलिए will shall के बाद हमने not use किया है, ठीक है, याद रहेगी बात ये अच्छे से। अब देखिए इंटेरोगेटिव। अब इंटेरोगेटिव में क्या करना होता है, आपको मैं पिछले काफी टाइम से बताता हुआ आ रहा हूं कि will shall को आगे ले आना है, यानी कि हेल्पिंग वर्ब को आगे ले आना है यहां पर इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस के अंदर। तो will shall को आगे लेकर आगे, सब्जेक्ट बी, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी और ऑब्जेक्ट और फिर क्वेश्चन मार्क। और ये कैसा वाला सेंटेंस है जिससे कि स्टार्ट होता है हिंदी में क्या, और ये देखिए डब्ल्यू एच वर्ड वाला, यानी कि ये स्टार्ट होगा सब्जेक्ट से। ये होगा कि क्या कल वह खाना खा रहा होगा, और ये होगा वह कल इस समय पर खाना क्यों खा रहा होगा, ठीक है। जब ये क्यों आया है बीच में, या फिर हम कहें सब्जेक्ट से स्टार्ट हुआ है और क्वेश्चन भी आ रहा है, तो हम डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट करते हैं। ये चीज मैंने आपको बहुत अच्छे से पिछले वीडियोस में बता रखी है, उसमें भी आप अच्छे से देख सकते हैं। बाकी सारी चीजें अपनी जगह पर हैं। अगर आप इस सेंटेंस को इससे देखेंगे तो ये एग्जैक्ट इसी की तरह दिखेगा, बस क्या फर्क दिखेगा कि विल और शैल को हम आगे ले आए।
अब देखिए इंटेरोगेटिव और नेगेटिव। इंटेरोगेटिव नेगेटिव किसकी तरह दिखेगा? एग्जैक्ट नेगेटिव की तरह यहां पर दिखाई देगा। यहां पर भी हमने क्या किया, विल और शैल को सिर्फ आगे ले आए हैं। Will shall subject not be, verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, ऑब्जेक्ट और फिर question mark. W H word will shall subject not be, verb की फर्स्ट फॉर्म में आईएनजी, ऑब्जेक्ट और फिर क्वेश्चन मार्क। अब देखिए कुछ एग्जांपल्स ले लेते हैं, जैसे कल बारिश हो रही होगी। अब यहां पर हमारे पास सब्जेक्ट नहीं है, लेकिन हमारा एक वीडियो है कंप्लीट it के ऊपर, इट के सारे यूजेस मैंने उसमें आपको बता रखे हैं, तो उस वीडियो को आप देख लीजिएगा, तब आपको पता लग जाएगा कि वहां पर इट का यूज क्यों हो रहा है। तो देखिए यहां सब्जेक्ट हम क्या लेंगे, it. It will be raining tomorrow, यानी कि कल बारिश हो रही होगी। हम अगले साल अमेरिका जा रहे होंगे, यहां पर आया है अगले साल और रहे होंगे, ठीक है। तो we shall be going to America next year. क्या वह कल शाम को गाना गा रही होगी? तो will she be singing song in the evening tomorrow. In the evening का मतलब होता है शाम को, तो टुडे कहेंगे तो टुडे हो जाएगा आज शाम को, इन the evening tomorrow यानी कि कल शाम को। अगर हम कहें कि पिछली शाम को तो in the evening yesterday, clear है, इन the evening लगाकर हम बोलते हैं। अब कुछ correct form of the verb fill करते हैं जो कि आपके एग्जाम में आती है। हालांकि इस टेंस से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बहुत ही रेयर पूछे जाते हैं, फिर भी हम कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं। The Indian cricket team play at this time tomorrow. At this time आ गया तो आपको पहचान जाना है एट this time के साथ कैसा यहां पर टाइम आ रहा है, यहां पर फ्यूचर का टाइम आ रहा है, तो आपको पहचान जाना है कि फ्यूचर का कॉन्टिन्यूअस यहां पर हम फिल करेंगे। और फ्यूचर के कॉन्टिन्यूअस में विल और शेल के साथ बी और बी के साथ क्या आता है, आईएनजी। आईएनजी का मतलब फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी। देखिए the Indian cricket team है तो क्या आएगा यहां पर, विल। क्यों? क्योंकि आई और वी के साथ शेल और बाकी सबके साथ विल, तो will be playing. मैं इस प्ले को यहां पर इरेज कर देता हूं और यहां लिख देते हैं हम प्लेइंग, ठीक है। हिंदी क्या हो जाएगा कि इंडियन क्रिकेट टीम कल इस समय पर खेल रही होगी, ठीक है। Our school educational tour visit Delhi at this time next month. अब यहां पर फिर से देखिए क्या आया है, at this time next month. यहां पर एट this time इसे लिख लीजिएगा कि इस समय पर हमारे स्कूल का जो एजुकेशनल टूर है, यानी कि हमारा शैक्षिक जो टूर है, वो कहां पर विजिट कर रहा होगा अगले महीने, दिल्ली विजिट कर रहा होगा। अब यहां पर हम इसे क्या भरेंगे, तो यहां पर फिर से आएगा विल और विल के साथ be, will be visiting Delhi at this time next month. Sunita swim in the river at this time tomorrow. अब यहां पर सुनीता आया है तो सुनीता के साथ फिर से हम क्या लगाएंगे, विल. और फ्यूचर का कॉन्टिन्यूअस है, कैसे पता लगा, एट this time tomorrow के साथ, ठीक है। तो सुनीता will be swimming और स्विम के साथ डबल एम लगाकर आईएनजी लगाते हैं। आईएनजी का हमारा एक कंप्लीट लेक्चर है, उसे भी आप देख सकते हैं कि आईएनजी किस तरह से लगाई जाती है। तो सुनीता कल इस समय पर नदी में तैर रही होगी। तो उम्मीद करता हूं कि आपको फ्यूचर का कॉन्टिन्यूअस क्लियर हो गया होगा। अगर आप वीडियो पर आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें, क्योंकि बहुत से लोगों को यहाँ टेंसेस में प्रॉब्लम होती है। तो thanks a lot for watching this video.